आज आप जानते हैं कि हम Transitive और Intransitive Verb को आइडेंटिफाई करना सीखेंगे। तो आज का टॉपिक जो है हमारा Transitive और Intransitive Verb का आइडेंटिफिकेशन है। आइडेंटिफिकेशन का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? पहचान करना, पहचानना, पहचान, ये NOUN है। Identification of Transitive And Intransitive. अब फ्रेंड्स <clears throat> आप सबसे पहले Transitive Verb के बारे में आप जानिए। Transitive Verb क्या होते हैं? जो ट्रांसफर करते हैं। टी फॉर ट्रांसफर और टी फॉर बोलिए बोलिए Transitive. तो यहां पर जो Verb, कल आपको ये नोट दिया था, जो मेन Verb, जो मेन Verb, जो मेन verbs अपने इफेक्ट को, जो मेन verbs अपने इफेक्ट को object के ऊपर ट्रांसफर करते हैं, object, object के ऊपर ट्रांसफर करते हैं, ट्रांसफर करते हैं, उन्हें Transitive Verb कहते हैं। ये Transitive Verb की डेफिनेशन है। और अब इसकी आइडेंटिफिकेशन कैसे करेंगे? आइडेंटिफिकेशन, पहचान, आइडेंटिफिकेशन ऑफ टीबी। टीबी बोले तो फ्रेंड्स Transitive Verb. अब बार बार इतना बड़ा कॉम्बिनेशन लिखने से अच्छा है कि टीबी लिखें, Transitive Verb। Identification of TB. अब देखो कैसे पहचानेंगे कि Verb Transitive की तरह बिहेव कर रहा है कि Intransitive की तरह। अरे एक बार सुनिए, एक बात सुनिए, कल प्रिपेयर का एग्जाम्पल दिया था, I will या I should, जो भी हो सकता है, I will, कल एग्जाम्पल दिया था I will, student जी देखिए, I will prepare, I will prepare. अब देखिए फ्रेंड्स, जहां जहां तक आवाज जा रही है, I will prepare, इसका मतलब है मैं तैयार करूंगा, मैं तैयार करूंगा। अब सभी लोग जरा देखिए, यहां ब्लैंक स्पेस दे दिया, यहां जहां पे वर्ड आना चाहिए वहां ब्लैंक स्पेस आ गया। फ्रेंड्स सुनिए, अब यहां पे खाली स्थान है तो यहां पर क्या आएगा ये जानना है। तो ये बताइए कि I will prepare, मैं तैयार करूंगा, इसको मैं तीन बार बोल रहा हूं और आप यहां पर क्वेश्चन पूछना, I will prepare, I will prepare, I will prepare, मैं तैयार करूंगा, मैं तैयार करूंगा, मैं तैयार करूंगा। अब यहां पर क्वेश्चन क्या आएगा? व्हाट का क्वेश्चन आएगा कि नहीं आएगा बताइए। मैं तैयार करूंगा व्हाट, मैं तैयार करूंगा व्हाट, और व्हाट का मतलब क्या है? क्या, क्या तैयार करोगे? और व्हाट किसका रिप्लाई देता है? व्हाट का रिप्लाई कौन देता है? बोलिए तेज आवाज में, NOUN. व्हाट का रिप्लाई कौन देता है? NOUN. इसका मतलब यहां पर NOUN आएगा, NOUN का यूज होगा यहां पर, और ये NOUN जो है object बनेगा किसका? प्रिपेयर का। इसका मतलब ये है कि अब मैं व्हाट का जवाब बोला I will prepare what, तो आप बोले tea. I will prepare what tea, prepare what tea. Student जी ध्यान दीजिए प्लीज, थोड़ा अपने माइंड को कंसंट्रेट कीजिए। प्रिपेयर जो है यहां पर व्हाट का क्वेश्चन पूछ रहा है, प्रिपेयर व्हाट, इसका मतलब है कि प्रिपेयर को क्या चाहिए? Object चाहिए। ये जो है ओ का मतलब क्या है? Object है, और प्रिपेयर को object चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि प्रिपेयर करने के एक्शन को ट्रांसफर करेगा ये किसके ऊपर? Object के ऊपर, इसीलिए इसको क्या चाहिए? Object चाहिए। इसका मतलब है कि ये Transitive Verb बना और इस Transitive Verb का ये क्या है? Object हुआ। ये देखिए, इसका मतलब कि Transitive Verb की आइडेंटिफिकेशन कैसे करेंगे, सुनिए ध्यान से। Transitive Verb है कि Intransitive Verb है, ये देखिए इस सेंटेंस में फ्रेंड्स ये क्या है? सब्जेक्ट है, और ये है मॉडल Verb और ये है मेन Verb. ये दोनों देखो, ये मॉडल Verb है, मॉडल Verb है ये, और ये क्या है? ये प्रिपेयर क्या है? मेन Verb है। अब ये देखना है कि इस मेन Verb का बिहेवियर टीबी है या आईटीबी है। अगर इसका मतलब तैयार करना है, ये आगे व्हाट का क्वेश्चन पूछ रहा है, इसका मतलब इसको object चाहिए, तो टी इसका object है, NOUN object बनता है, और प्रिपेयर क्या बन गया? Transitive Verb. तो मैं ये कह रहा हूं कि कोई भी Verb को ले लो, और अगर वो Verb किसी पर्सन से रिलेटेड हो तो आई का यूज करके आई प्रिपेयर, आई चाहो तो विल को हटा भी सकते हो आप। I prepare, I prepare, I prepare. आगे क्वेश्चन व्हाट का आए तो समझ लेना कि Transitive Verb है। और ऐसे भी हो सकता है जैसे आई टीच, आई टीच। अब देखिए आई टीच, आप चाहो तो मॉडल हटा भी सकते हो। ये सब्जेक्ट है, आई सब्जेक्ट है स्टूडेंट जी, जो मेन Verb है उसके पहले कौन आता है? सब्जेक्ट, और ये Verb है। अब देखो I teach, I teach, I teach, सुनिए यहाँ पर, तो यहाँ पर क्वेश्चन ये उठेगा आई टीच व्हाट। अगर व्हाट का क्वेश्चन पूछोगे तो आएगा आई टीच इंग्लिश। और अगर यहाँ पर क्वेश्चन ये व्हाट का क्वेश्चन का रिप्लाई दे रहा है टीच व्हाट, तो यहाँ टीच क्या है? टीवी है, और इंग्लिश इसका क्या है? object है। लेकिन फ्रेंड्स ये देखो ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, I teach, I teach, I teach whom. अरे ये देखो हुम का जवाब देने वाला वर्ड क्या होता है? NOUN. और व्हाट का जवाब देने वाला वर्ड भी क्या है? NOUN. लेकिन ये किसी पर्सन के लिए होता है हुम। तो आई टीच हुम, मैं पढ़ाता हूँ। स्टूडेंट जी ध्यान तो दीजिए प्लीज, मैं पढ़ाता हूँ, ये पढ़ाना हो गया, मैं पढ़ाता हूँ, मैं पढ़ाता हूँ, यहाँ भी है, मैं पढ़ाता हूँ, यहाँ भी है। तो मैं पढ़ाता हूँ क्या? देखिए रिप्लाई इंग्लिश। तो टीच ने व्हाट का क्वेश्चन पूछा, इंग्लिश इसका object बना, और टीच यहाँ पर क्या है? टीबी है। अब यहाँ देखो आई टीच हुम, तो आई टीच, आई टीच हिम, तो हिम यहाँ पर क्या है? object है, कोई पर्सन के लिए बोल रहा है। तो यहाँ भी टीच क्या है? हिम पर एक्शन कर रहा है, और यहाँ पर टीच किस पे एक्शन कर रहा है? इंग्लिश पे एक्शन कर रहा है। दोनों जगह टीच क्या हुआ? Transitive Verb हुआ। फ्रेंड्स आप सुनो क्या बता रहा है टीचर बेचारा। टीचर ये कह रहा है कि कोई भी Verb ले लो और अगर वो Verb किसी पर्सन से रिलेट हो तो आई का यूज करो। I teach, I teach, I teach, या तो व्हाट का क्वेश्चन आए या तो हुम का क्वेश्चन आए। हुम का मतलब पर्सन object और व्हाट का मतलब कोई थिंग। तो यहाँ पर दोनों ही केस में Verb क्या माना जाएगा? Transitive Verb माना जाएगा। ये ध्यान देना। इसका मतलब है कि जो आइडेंटिफिकेशन ऑफ टी, ये Transitive Verb यहाँ पर हेडिंग है। अब इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स? इसका मतलब कैसे लिखोगे? आइडेंटिफिकेशन ऑफ टीवी। तो यहाँ पर आप लिखोगे कि जो Verb, जो Verb अपने बाद, अपने बाद, अपने बाद, अपने आगे व्हाट और हुम, व्हाट या हुम का क्वेश्चन पूछते हैं, व्हाट या हुम का क्वेश्चन पूछते हैं, वे Transitive Verb होते। व्हाट या हुम, ध्यान देना फ्रेंड्स, जो Verb व्हाट या हुम का क्वेश्चन पूछेंगे, हुम का मतलब क्या होता है? किसे। हुम का मतलब लिखो किसे, हुम का सेंस लिखो किसे, और व्हाट का मतलब क्या। तो जो, जो Verb अपने बाद व्हाट या हुम का क्वेश्चन पूछते हैं वे Transitive Verb होते हैं, Transitive Verb होते हैं। व्हाट या हुम का क्वेश्चन पूछते हैं वे जो है Transitive Verb होते हैं, ये ध्यान रखना फ्रेंड्स। इतनी तो बात समझ में आ गया आपके। और दूसरी बात ये देखो, ये देखो फ्रेंड्स, ये देखिए जरा प्लीज कंसंट्रेट करिए। Transitive Verb और object के बीच में प्रेपोजिशन का यूज नहीं होता। एक स्टूडेंट जानना चाह रहा है ये प्रेपोजिशन, कल आपको मैंने कुछ जो है ग्रुप ऑफ प्रेपोजिशंस दिए थे। प्रेपोजिशन जैसे इन, एट, फॉर, विद, ये सब क्या है? टू, ये प्रेपोजिशन है, ये सब प्रेपोजिशन है फ्रेंड्स। इन, एट, बहुत ढेर सारे प्रेपोजिशन है, in, at, for, with, to वगैरह वगैरह, ढेर सारे, hundreds of prepositions are there. तो ये प्रेपोजिशन है, ध्यान रखना। तो Transitive Verb और object के बीच में बताओ प्रेपोजिशन का यूज होगा? नहीं होगा। तो ये एक बहुत बड़ा नोट लिखना है कि Transitive Verb and preposition, TV and object, TV and object के बीच प्रेपोजिशन का यूज नहीं होता। आपको एग्जांपल दिया, I teach him, I teach English, यहां पर व्हाट का क्वेश्चन, यहां पर हुम, यहां देखो बीच में प्रेपोजिशन नहीं है। अगर यहां पर ऐसे यूज करो आई टीच टू इंग्लिश, गलत, आई टीच टू हिम, ये रॉन्ग, दोनों रॉन्ग हो जाएगा। प्रेपोजिशन ना लगाएं फ्रेंड्स। अब आइए यहां पे देखिए फ्रेंड्स, अब आ जाइए Intransitive Verb. अब Intransitive Verb लिखिए, Intransitive Verb.
Intransitive verb को शॉर्ट में मैं I T V बोलूंगा। फ्रेंड्स आई ये, ये प्रीफिक्स है इन, ये इस इन का मतलब क्या है? नॉट है, ये प्रीफिक्स है। प्रीफिक्स इन का मतलब नॉट, प्रीफिक्स इन का मतलब नॉट, ये प्रेपोजिशन नॉट, ये प्रेपोजिशन नहीं है, ये प्रीफिक्स है, नॉट का सेंस है। तो अब बताइए Intransitive Verb तो आपके समझ में आ गया, जो Verb Transitive नहीं है, ये देखो जो Verb Transitive नहीं है वो क्या है? इंट्रांजिटिव। तो Transitive क्या होता है? जो अपने एक्शन को object पे ट्रांसफर करता है और बीच में प्रेपोजिशन का यूज नहीं करता वो Transitive Verb है। और जो Verb अपने एक्शन को object पर ट्रांसफर नहीं करता है वह क्या है? Intransitive Verb है। तो ऐसे लिखो कि जो Verb, जो मेन Verb, जो मेन Verb अपने एक्शन को ट्रांसफर नहीं करते, अपने एक्शन को object पर ट्रांसफर नहीं करते, ट्रांसफर नहीं करते, ये नहीं, वे Intransitive Verb, वे Intransitive Verb होते हैं। अब जैसे एग्जाम्पल दे, देखो, I prepare, I prepare for the ssc exam. यहां पर फॉर का यूज हो रहा है। देखो आप देखो फ्रेंड्स, अरे कोई ध्यान नहीं दे रहा है, ये एग्जाम है, एग्जाम। तो ये देखो जरा मजा आ रहा है कैसे। अब यहां पर मैं तैयार करता हूं नहीं, मैं तैयारी, मैं तैयारी करता हूं। ये देखो मैं तैयारी करता हूं, तैयारी करने का सेंस हो गया। अब मैं सभी स्टूडेंट भाइयों से क्वेश्चन पूछ रहा हूं, यहां पर मैं तैयारी करता हूं, मैं तैयारी करता हूं। अब क्वेश्चन पूछो, मैं तैयारी करता हूं, मैं तैयारी करता हूं, क्वेश्चन पूछो, मैं तैयारी करता हूं, मैं तैयारी करता हूं, क्वेश्चन पूछो। और यहां पर क्वेश्चन पूछ करके आप टाइप करो और आप सेंड करो, टाइप करो मैं तैयारी करता हूं, मैं तैयारी। यहां पे इंग्लिश में क्वेश्चन पूछो, क्वेश्चन यहां पर क्वेश्चन पूछो कि क्या क्वेश्चन आएगा यहां पर, मैं तैयारी, इंग्लिश में क्वेश्चन पूछो, इंग्लिश में क्वेश्चन पूछो फ्रेंड्स। चलिए इंग्लिश में क्वेश्चन पूछे, जल्दी करिए, ले आइए। Send your questions please.
मैं तैयारी करता हूं, मैं तैयारी करता हूं, मैं तैयारी करता हूं, मैं तैयारी करता हूं। इसका क्वेश्चन पूछना है कि क्वेश्चन आगे क्या आएगा। मैं तैयारी करता हूं, सेंड इन योर क्वेरीज। मैं तैयारी करता हूं, क्वेश्चन पूछना है, जवाब नहीं क्वेश्चन। मैं तैयारी करता हूं, मैं तैयारी करता हूं, मैं तैयारी करता हूं, मैं तैयारी करता हूं। देखो ये है हमारे स्टूडेंट्स, ये हैं सिंसियर स्टूडेंट्स, आ गया। और ये इतने सही लोग हैं ये। देखो फ्रेंड्स, यहां मेरे सिंसियर स्टूडेंट ने देखो फॉर what, what for नहीं, फॉर what आएगा। For what, for what, for what, of which नहीं, फॉर what, किसका, किस लिए। फॉर what का मतलब है किस लिए, फॉर what किस लिए, फॉर what किस लिए, for what, for what, for what, for what. Okay, of which नहीं होगा। एक लड़के ने ऑफ विच लिख लो, ऑफ विच वो बेचारा अपने ढंग से सही देखो ऑफ विच का मतलब लिखिए फ्रेंडों, फ्रेंड्स, भाइयों, ऑफ विच का मतलब लिखिए किसका। तो वो बेचारा अपने ढंग से सही लिख रहा था, किसका या किसकी। लेकिन यहां पर है फॉर विच का मतलब किस लिए तैयारी कर रहे हैं, किस चीज के लिए कर रहे हैं। तो ध्यान रखना ऑफ विच। उसी तरह लिखो विद, ये लिखो विद व्हाट, विद व्हाट का अर्थ लिखो किसके साथ, किसके, किससे, किससे, विद व्हाट किससे, विद व्हाट किससे, इन व्हाट किस में, इन व्हाट का सेंस देखो किस में, इन व्हाट किस में। तो फॉर व्हाट किस लिए, ऑफ विच किसका। अब ऑफ विच नहीं यार, ऑफ व्हाट लिखो, ऑफ व्हाट किसका, विद व्हाट किस से, इन व्हाट किस में। ये इस तरह का सेंस है। ऑफ विच का क्वेश्चन नहीं बनेगा भाइयों बहनों, ठीक है। तो इस तरह से अब मैं आगे बढ़ता हूं। चलिए, बहुत अच्छा, आप सब समझ गए। मैं बस ये देखने वाला था कि आप समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, चलिए ओके, एक मिनट आइए अब देखते हैं। बहुत अच्छा, यहां पे जो क्वेश्चन आ रहा है सभी भाई बहन देखें, फॉर व्हाट का आएगा। हिंदी में एक लड़का किसका बोला, तो हिंदी में तैयारी करते हैं किसकी, तो बेचारे ने ऑफ का यूज किया, उसका सेंस गलत नहीं था, लेकिन उसको सेंस वाइज तो सही था किसकी, लेकिन पर्पज है, तैयारी का उद्देश्य बताना है, इसलिए फॉर का यूज करेंगे। ऑफ जो होता है वो पोजीशन या रिलेशन होता है, ये पर्पज, फॉर का मतलब क्या है, लिए, पर्पज होता है। तो फॉर व्हाट का क्वेश्चन आ रहा है, जहां जहां तक आवाज जा रही है प्लीज अब समझ लीजिए, खुलासा हो गया। इस प्रेपोजिशन का आना ये बता रहा है कि यहां पर जो ये object आएगा, व्हाट के जगह पे object आएगा, द एग्जाम, चाहे ssc एग्जाम है या कोई भी एग्जाम है, मान लो the exams, I am preparing for the exams. तो यहां पर एग्जाम क्या है? NOUN है। तुम्हारा व्हाट? एग्जाम्स NOUN. और ये object का NOUN जो है फ्रेंड्स सुनिए, NOUN क्या बनता है, NOUN क्या क्या रोल प्ले कर सकता है सेंटेंस के अंदर। फिर से सुनो मेरा क्वेश्चन, सेंटेंस के अंदर NOUN या तो सब्जेक्ट बनेगा या तो object बनेगा। बोलो क्या कह रहा है कि सेंटेंस के भीतर NOUN या तो सब्जेक्ट या तो object का रोल प्ले करता है, भूमिका निभाता है। जरा ये भी लिख लें फ्रेंड्स, ये भी लिख लें, the the uses of NOUN, इसका मतलब है NOUN का यूज, प्रयोग। इसमें लिखो सेंटेंस में, सेंटेंस में NOUN, NOUN, NOUN का यूज होता है, NOUN का यूज होता है सेंटेंस में। अब देखो सेंटेंस में NOUN का यूज होता है, एक है एज अ सब्जेक्ट, इसका मतलब है सब्जेक्ट के रूप में, और सेकंड है एज एन object, object के रूप में। ये लिख लीजिए प्लीज, मैं पूछूंगा सेंटेंस में NOUN का यूज कहां कहां होगा, तो कह रहा है as a subject and as an object. Subject बनेगा NOUN या object बनेगा। आइए, I hope you have noted it down, subject या object बनेगा। अब यहां पर इस सेंटेंस में चलिए तो बताइए फ्रेंड्स, आई क्या है? एक पर्सन है। आई क्या है? एक पर्सन है, और पर्सन को ये रिप्रेजेंट कर रहा है, ये प्रोनाउन कहलाता है। लेकिन प्रो प्लस NOUN, ये NOUN ही है फ्रेंड्स, प्रोनाउन भी NOUN को ही बताता है। तो ये जो प्रोनाउन है ये NOUN ही है, पर्सन। ये क्या काम कर रहा है? सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट कहां आता है? Verb से पहले। और ये क्या है? object. ये NOUN है, तुम्हारा व्हाट, तुम्हारी व्हाट एग्जाम NOUN है। तो ये NOUN क्या काम कर रहा है? object का। तो object कहां पे आता है? या तो प्रेपोजिशन के बाद या तो Transitive Verb के बाद। यहां पर ये प्रेपोजिशन आ गया, इसका मतलब क्या है कि ये जो प्रिपेयर है ये एक्शन को ट्रांसफर नहीं कर रहा है। ये जो object है इस प्रिपेयर का object नहीं है, इस प्रेपोजिशन का object है। इसलिए अब इस object का रिलेशन इससे नहीं है, बीच में प्रेपोजिशन आ गया, समझ लेना अब एक्शन ट्रांसफर नहीं होगा। तो ये कैसी Verb है? Intransitive Verb है।
ये Intransitive Verb है, ये प्रेपोजिशन है, ये object है। I prepare. तो मैं इस सभा भवन के अंदर कहना चाहता हूं कि एक ही Verb कभी-कभी किसी object के लिए Intransitive Verb हो जाते हैं और किसी दूसरे object के लिए Transitive Verb हो जाते हैं। फ्रेंड्स, प्रिपेयर आप जानते हैं कि टी के लिए Transitive Verb था कल, I prepare what tea. अब देखो, I prepare tea, I prepare tea, तो I prepare what tea. अब ये object बन गया। अब ये object किसका है? टीवी का है। कोई ध्यान नहीं दे रहा है। Object हमेशा समझ लेना कि object किसी Transitive Verb के या किसी प्रेपोजिशन के होते हैं। इस object को सपोर्ट कौन कर रहा है? Transitive Verb. कैसे कर रहा है? एक्शन को ट्रांसफर करके। और वहां ऊपर जो है इस object को सपोर्ट कौन कर रहा है? प्रेपोजिशन। तो हमेशा ध्यान में रखना कि object जो है NOUN ही होते हैं, लेकिन object को हमेशा पीछे से या तो प्रेपोजिशन या तो Transitive Verb का सपोर्ट होना चाहिए। तो ये नोट लिखो या रूल बना के लिखो, जो भी लिखो, कि object, object को, object किसी टीवी के बाद, किसी टीवी के बाद या, या किसी प्रेपोजिशन के बाद आते हैं, किसी प्रेपोजिशन के बाद आते हैं। दूसरे शब्दों का मतलब यह है कि object को, object को सपोर्ट देने के लिए, object को सपोर्ट देने के लिए, object को सपोर्ट देने के लिए बोलो किसका यूज? टीवी या टीवी अथवा क्या प्रेपोजिशन जरूरी होते हैं, जरूरी होते हैं। अभी मैं जरा पहले लिखा दिया आपको, तो घर पे जाकर थोड़ा सा सही से पढ़ोगे, आप घबराओ मत। Transitive Intransitive बहुत लंबी चीज चलेगी, हर टॉपिक में आएगा। तो ये नहीं है कि आज ही Transitive Intransitive में आप परफेक्ट हो जाओगे, हमेशा आपको पहचानना पड़ेगा और ये रटने से नहीं होगा, और इसमें ट्रेनिंग लेना पड़ेगा।
तो Transitive और Intransitive दूसरे टॉपिक से गुजरते हुए आठ दस बारह दिन के अंदर आपको ये सही होगा। लेकिन इस बीच ढेर सारे और टॉपिक्स भी पढ़ेंगे, वहाँ भी Transitive Intransitive आता रहेगा। इस तरह आपका ये सही हो जाएगा। घबराना नहीं, बार बार कह रहा हूँ, Transitive Intransitive को लेकर कंफ्यूज मत होना। ये टॉपिक एट और नाइन एक्सरसाइज तक लगातार चलेगा, ट्रेनिंग दिलाई जाएगी। टीबी है कि आईटीबी है, Transitive Verb है कि Intransitive है, रोज रोज सपोर्ट आइडेंटिफाई करते करते ये एट और नाइन एक्सरसाइज तक जाकर, अभी फर्स्ट एक्सरसाइज है और एट और नाइन एक्सरसाइज तक जाकर ये पूरी तरह परफेक्शन आएगा। इसलिए घबराना नहीं। अब जो है आ जाइए, अब आप लड़ाई के लिए तैयार हैं फ्रेंड्स। अभी तक जो था वो थियरी थी, वो आपको रूल वगैरह लिखवाया, लेकिन यहाँ पर रूल रटने के लिए नहीं। इस कॉन्सेप्ट को पूरे इतिहास में मैं चैलेंज के साथ कह रहा हूं और गर्व के साथ कह रहा हूं, ऑनलाइन पूरे यूट्यूब सब छान मारो, पूरे बुक छान मारो, लेकिन जिस कॉन्सेप्ट के साथ Transitive और Intransitive पर फोकस करके आज आप ट्रेनिंग ले रहे हो, इससे आपके ब्लड में इंग्लिश चली जाएगी। माइंड you, blood में इंग्लिश चली जाएगी। लेकिन आप कोऑपरेट करें। अभी आपको लगेगा ये बहुत टफ है, लेकिन टफ नहीं है। अब देखिए क्या कह रहा है, identification of Transitive And Intransitive Verb. कह रहा है टीचर कि अगर कोई Verb किसी पर्सन का एक्शन हो तो आई का यूज कर देना और फिर Verb को लिखना, और फिर आगे अगर व्हाट का क्वेश्चन है या हुम का क्वेश्चन है तो समझ लेना ये टीबी है। और अगर फॉर what या विद what या इन what का क्वेश्चन है तो समझ लेना कि ये Verb टीबी नहीं आईटीबी है। फॉर what बोल रहा है, इन what बोल रहा है। अब यहां पर देखो ये क्या है, आई प्रिपेयर, तो आई प्रिपेयर what. अब बताइए पहला जो ये है प्रिपेयर का रोल, यहां पर ये बता चुका हूं, ये व्हाट का क्वेश्चन पूछ रहा है, इसका मतलब ये क्या है, Transitive Verb है। और आई प्रिपेयर what, मान लो टी, ये object है। और देखो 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 ये एक्शन ऐसे दिखाओ इधर, ये एक्शन इधर ट्रांसफर हो रहा है, शो करो। अब यहां पे I prepare for what, I prepare for the, I prepare for the क्या है, पार्टी। कोई पार्टी में आज जाना है आपको, फंक्शन में जाना है, मैंने एग्जाम हटा दिया, अब इस बार थोड़ा चेंज कर दिया भाई, मैं पार्टी के लिए प्रिपेयर तैयारी करता हूं। थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है, I prepare for the exam ही लिख लो, टेंस बदलना पड़ेगा मुझे यहां पर। तो I prepare for the exams, मैं परीक्षा के लिए तैयारी करता हूं। तो अब यहां पर समझो ये प्रिपेयर क्या है, Intransitive Verb है। क्यों कि Intransitive Verb object को सपोर्ट देता है या नहीं देता है, बोलिए।
Intransitive verb object को सपोर्ट देगा या नहीं देगा? नहीं देगा। क्यों नहीं? क्योंकि ये एक्शन को ट्रांसफर नहीं कर रहा है। ये व्हाट का क्वेश्चन नहीं, फॉर what का क्वेश्चन पूछ रहा है। इसी इशारे से समझ लो कि ये जो व्हाट है ये किसका object है? फॉर का है। तो ये Intransitive Verb है, ये प्रेपोजिशन और ये object. अब देखो, आई इंप्रेस, इंप्रेस करना, इंप्रेस किसको करते हैं? थिंग को या पर्सन को? रिप्लाई करो, इंप्रेस किसको? पर्सन को। तो पर्सन object के लिए क्या पूछेंगे? हुम। ये हुम का मतलब क्या है? किसे या किसको, किसे या किसको, हुम। ये पर्सन object है। अरे लिख लो, ये पर्सन object है, ये पर्सन object. हुम जो है पर्सन object होता है, किसी पर्सन का object, पर्सन object होता है, पर्सन object. और हु जो होता है वो पर्सन सब्जेक्ट, पर्सन सब्जेक्ट, ये सब्जेक्ट होता है हु, और हुम क्या होता है? object. और व्हाट जो होता है ये दोनों होता है, ये थिंग, ये थिंग सब्जेक्ट या थिंग object, दोनों थिंग सब्जेक्ट या थिंग object को बताता है। आप ये सब नोट डाउन कर लो, फिर बताता हूं। याद रखना ये हुम object है पर्सन के लिए और who person का क्या है? सब्जेक्ट है। अगर हु का सवाल पूछोगे तो सब्जेक्ट पर्सन, और हुम का जवाब सवाल पूछोगे तो पर्सन object बन गए। तो ये सब्जेक्ट है, ये object, और what subject भी है और object है, किसके लिए? थिंग के लिए, किसी चीज के लिए। फ्रेंड्स अब आइए इस सभा भवन के अंदर जहां जहां तक आवाज जा रही है, मैं अपने स्टूडेंट भाइयों से पूछना चाहता हूं कि ये थर्ड सेंटेंस अब आपको ऐसे लिखना है फ्रेंड्स, ऐसे अपने उसमें एक चैट बॉक्स में ऐसे लिख लेना कि थर्ड क्वेश्चन, बस इसको वर्ड को लिखना नहीं है, थर्ड क्वेश्चन जैसे मान लो आंसर है I T B या टीबी कुछ भी होगा, फोर क्वेश्चन मान लो I T B, fifth question क्या है टीबी, सिक्स क्वेश्चन क्या है I T B, ऐसे आपको सिक्स तक का आंसर भेजना है। चलिए ये सिक्स है, I select, I select, I arrive, I impress, three और आई, ये टू तो हो गया, थ्री फोर फाइव सिक्स, इनमें से टीबी आई टीबी की पहचान करके थ्री फोर फाइव सिक्स, ये चलिए रिप्लाई सेंड कीजिए, three four five six reply send करना है भाइयों बहनों, जल्दी करिए। I am waiting for your replies please.
बहुत अच्छा फ्रेंड्स, अब देखो निखिल पुनिया ने लिखा है कि जैसे इंप्रेस को लिखा है कि I impress whom interviewer TB, very good. और ये अजीत कुमार का है। और सोनू यादव ने भी थर्ड को टीबी लिखा है और Nishant him, I impressed him, बिल्कुल सही। तो थर्ड तो टीबी, अरे एक ही में लिख देते, चलो थर्ड टीबी है, बहुत अच्छा, थर्ड टीबी है। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट थर्ड का ही सबने भेजा। अरे फोर्थ, हाँ, फिफ्थ, फिफ्थ, फिफ्थ देखो एक लड़के ने, निखिल ने फिफ्थ को टीबी, क्या है फिफ्थ, अंकित ने थर्ड को टीबी, सही, fourth Yashwant Singh fourth TB. अब देखो third TB, fourth TB, three TB, okay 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 okay. अब देखना फ्रेंड्स, ऐसे ऐसे लिख रहा है लग रहा है टीबी, मतलब थर्ड टीबी। एक ने ऐसे लिखा है, कृष्ण कुमार ने, कृष्ण कुमार का जो है वो बहुत ही सही ढंग से नोट किया है उन्होंने कि अब जैसे देखो कृष्ण कुमार ने क्या किया है कि चलो बस ठीक है, तो फ्रेंड्स अब देखो आप लोगों ने बहुत अच्छा रिप्लाई किया, आपने अच्छा रिप्लाई किया। ये देखो थर्ड, अब आई इंप्रेस, तो क्वेश्चन आ रहा है हुम, मैं इंप्रेस करता हूं। पहले इसका अर्थ समझो, मैं इंप्रेस करता हूं, हुम किसको, किसको, हुम। तो ये लिखा है एक स्टूडेंट ने inter the interviewers, the interviewers, या एक ने लिखा हिम, ये पर्सन object है, ये एक्शन ट्रांसफर कर रहा है यहां पर, ये इंटरव्यूअर्स और हिम इसके क्या हो गए object. तो इंप्रेस क्या है, Transitive Verb है। अब सभी भाई बहन फोर्थ के लिए रिप्लाई भेजें, फोर्थ, फोर्थ और fourth five six, fourth five six के लिए रिप्लाई है। फोर्थ क्या होगा जरा चलो बताओ तो, फोर्थ, फोर्थ क्वेश्चन के लिए और फिफ्थ क्वेश्चन के लिए, mainly fourth and then fifth. Fourth के लिए क्वेश्चन, फोर्थ के लिए बोलो, fourth question, fourth, fourth verb arrive. चलिए फोर्थ, रुक जाओ, फोर्थ यशवंत सिंह ने फोर्थ को टीबी माना है और नवल सिंह ने फोर्थ को आईटीबी माना है। ये बहुत ही जबरदस्त लड़ाई हो गई है। फोर्थ को अंकित मीणा ने भी आईटीबी माना है और देखते हैं कि ये क्या होगा। निशांत ने आईटीबी माना है और राहुल ने भी आईटीबी माना है। आइए फ्रेंड्स देखते हैं, आइए ठीक है ठीक है ठीक है। और एक जो है, आइए अब देखिए फ्रेंड्स यहां पर फोर्थ क्वेश्चन के लिए देखिए ये टीबी है कि आईटीबी है, ये देखना है। आई अराइव, अब आई अराइव के बाद ये ना तो व्हाट का क्वेश्चन है ना तो हुम का क्वेश्चन है। कोई ध्यान नहीं दे रहा है कि व्हाट और हुम अगर आएगा तभी टीवी बनेगा। ये तो वेयर का क्वेश्चन है और वेयर object नहीं होता। वेयर आई अराइव, मैं पहुंचता हूं, आई अराइव वेयर। अब देखना फ्रेंड्स, देखना, आई अराइव, आई अराइव। अब यहां व्हाट का क्वेश्चन नहीं आ रहा है, व्हाट का क्वेश्चन नहीं आ रहा है, इसलिए ये टीवी नहीं है। हुम का क्वेश्चन भी नहीं आ रहा है, इसलिए दो ही क्वेश्चन होते हैं। बताइए एक बार, Verb के बाद व्हाट या हुम का क्वेश्चन पूछने वाले object की जरूरत महसूस करते हैं, इसलिए वो टीवी होते हैं। लेकिन यहां पर वेयर का क्वेश्चन आ रहा है, कोई ध्यान नहीं दे रहा है। ये वेयर और व्हेन, अगर कोई Verb वेयर, व्हेन और हाउ, वेयर, व्हेन और हाउ का क्वेश्चन पूछता है, सभी देख लें भाई बहन, यदि कोई Verb अपने बाद वेयर, व्हेन और हाउ का क्वेश्चन पूछता है तो उसको एडवर्ब चाहिए, उसको object नहीं चाहिए। उस केस में ये एक्शन ट्रांसफर नहीं करेगा, बल्कि ये क्या बन जाएगा, Intransitive Verb बन जाएगा। समझ लीजिए ध्यान से, समझ लीजिए ध्यान से, ये वेयर, व्हेन और हाउ, ये एडवर्ब ऑफ टाइम, जरा अभी सही से लिखवा रहा हूं, देखो ये, ये जो है एडवर्ब ऑफ टाइम है, एडवर्ब ऑफ टाइम, ये अरे adverb of place, place sorry friends, और ये है एडवर्ब ऑफ टाइम, और ये है एडवर्ब ऑफ मैनर। अभी मैं सही से लिखवा दूं आपके समझ में आ जाएगा फ्रेंड्स। अब पहले लिखो एडवर्ब ऑफ प्लेस, प्लेस, यहां पर ब्रैकेट में लिखो वेयर का क्वेश्चन, वेयर का क्वेश्चन। अब यहां पर लिखो जब Verb, जब Verb अपने बाद, जब Verb अपने बाद वेयर का क्वेश्चन पूछता है, वेयर का क्वेश्चन, वेयर का क्वेश्चन पूछता है, तब एडवर्ब ऑफ प्लेस का यूज होता है, तब एडवर्ब ऑफ प्लेस का यूज होता है। जैसे आई arrive, I arrive there, तो देयर क्या है? ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है, ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है, ये object नहीं है फ्रेंड्स। अरे Verb के बाद समझ तो लीजिए प्लीज, Verb के बाद object भी आता है और Verb के बाद एडवर्ब भी आता है, तो एडवर्ब और object में कैसे फर्क करोगे? दोनों Verb के बाद यहां आ रहे हैं, कैसे जानोगे कि ये object है कि एडवर्ब है? तो ये वेयर का जवाब दे रहा है, ये एडवर्ब नहीं है, ये एडवर्ब, ये object नहीं है, ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है। उसी तरह अब लिखो adverb of time, adverb of time. जब Verb के बाद, जब Verb के बाद व्हेन का क्वेश्चन आता है, व्हेन, व्हेन का रिप्लाई देना हो, व्हेन का क्वेश्चन पूछा जाता है, तब एडवर्ब ऑफ टाइम का यूज होता है, तब एडवर्ब ऑफ टाइम का यूज। कोई ध्यान नहीं दे रहा है फ्रेंड्स, जैसे आई अराइव, कोई ध्यान नहीं दे रहा, आई अराइव। अब पूछो कब, तो कह रहा है लेट। आई अराइव्ड, ये व्हेन का रिप्लाई दे रहा है, ये व्हेन का रिप्लाई है। प्लीज देखो, मैं अराइव माने आना, अराइव का मतलब आना, मैं आता हूं कैसे, कब, लेट। तो ये लेट क्या है? एडवर्ब ऑफ टाइम है, ये एडवर्ब ऑफ टाइम है। यही सब सीखने के लिए आए थे, ये एडवर्ब ऑफ टाइम है। ये समझ लो कि Verb के बाद object भी आता है और Verb के बाद adverb of time, adverb of place भी आ रहे हैं, तो ये कैसे पता चलेगा कि ये Verb है, ये object है कि एडवर्ब है? तो समझ लो ये व्हेन या वेयर का क्वेश्चन आए तो समझ लेना ये एडवर्ब है, और व्हाट और हुम का क्वेश्चन आए तो object है। एडवर्ब और object के बीच में कंफ्यूजन होगा क्योंकि दोनों Verb के बाद आ रहे हैं, तो दोनों Verb के बाद आएंगे तो खबरदार, Verb के बाद आने वाली हर चीज object नहीं होती, हर काली टंकी सिंटैक्स नहीं होती। Verb के बाद आने वाला हर चीज object नहीं होता। सवाल पूछना, Verb के बाद व्हाट और हुम का जवाब देने वाला वर्ड object होता है और व्हेन और वेयर का जवाब देने वाला वर्ड एडवर्ब होता है। कभी इस चीज को मत भूलना। तो ये लेट एडवर्ब है, और भाइयों बहनों, यहाँ पर देयर भी क्या है? एडवर्ब है। तो इसका मतलब है कि ये object नहीं चाहिए इसको, तो इसका मतलब ये Transitive Verb नहीं है, क्योंकि Transitive Verb क्या करता है? अरे एक बार तो सोचो, Transitive Verb ट्रांसफर करता है किसको? अपने इफेक्ट को। किसके ऊपर? Object के ऊपर। Transitive Verb अपने एक्शन को किस पर ट्रांसफर करता है? Object के ऊपर। क्या ये object है? नहीं। ये क्या है? एडवर्ब ऑफ प्लेस है। और यहां भी ये लेट एडवर्ब ऑफ टाइम है। जरा एक बार डिक्शनरी तो देख लो मेरे भाइयों, जितने ऑनलाइन क्राउड में जाओ, और मैं चैलेंज कर रहा हूं, जाओ और कह के और स्क्रीनशॉट लेकर और बताओ, कहीं भी इस तरह से ऑथेंटिक चीजों को अगर देखो तो बताओ। इस इतिहास में इन चीजों को अपने पैरों पे खड़े हो जाओगे। जैसे देखो देयर, ये देख लो, देयर क्या है फ्रेंड्स? एडवर्ब है, ये object नहीं है। ये object कौन बनता है? NOUN. बोलिए object कौन बनता है? NOUN. लेकिन ये क्या है? एडवर्ब ऑफ प्लेस है, वेयर का जवाब है। अब देखना जरा, लेट, लेट Adjective भी होगा और एडवर्ब भी। देखो अब लेट, तुम देखो कैसी ट्रेन, लेट ट्रेन Adjective, और अगर यही लेट Verb की विशेषता बताएगा तो एडवर्ब, और NOUN की विशेषता बताएगा तो Adjective. लेट एडवर्ब और Adjective है, लेकिन बताओ Adjective और एडवर्ब object बनते हैं क्या? बोलिए, Adjective और एडवर्ब object बनते हैं क्या? नहीं। Object कौन बनता है? तेज आवाज में बोलो, NOUN. और प्रोनाउन भी क्या होता है? NOUN ही होता है। इसलिए NOUN प्रोनाउन तो object बनेंगे, लेकिन Adjective और एडवर्ब object नहीं बनेगा। ये तुम समझो ये क्या सिखा रहा हूं। इससे क्या होगा कि तुम्हें Verb और object कैसे एक्शन हो रहा वो सब फील होने लगेगा मन के अंदर। ट्राई टू अंडरस्टैंड। ये इतिहास में कभी इस तरह से यूज नहीं हुआ। Transitive Intransitive पढ़ाया तो जाता है, लेकिन उसको मन से टच कैसे किया जाता है वो देखो। तो adverb of place, adverb of time, और एक है एडवर्ब ऑफ मैनर लिखो, एडवर्ब ऑफ मैनर लिखो। मैनर, मैनर का मतलब क्या है? तरीका, किसी काम को करने का तरीका। जैसे देखो, I play, I play well, कोई ध्यान नहीं दे रहा, आई प्ले वेल, ये प्ले Verb है और पूछ रहा है कैसे। अरे ये देखो, देखो कैसे आ गया। तो हमारा एक स्टूडेंट कह रहा है कि हाउ तो Adjective होता नहीं, NOUN के लिए हाउ का क्वेश्चन पूछोगे तो Adjective, लेकिन किसी Verb के लिए हाउ का क्वेश्चन पूछोगे तो क्या आएगा? एडवर्ब ऑफ मैनर। तो ये एडवर्ब ऑफ मैनर है, ये एडवर्ब ऑफ क्या है? मैनर है। और इसका मतलब है मैं खेलता हूं। कैसे खेलता हूं भाई? मैं खेलता हूं। कैसे खेलता हूं? वेल का मतलब है अच्छी तरह से खेलता हूं। मेरे स्टूडेंट भाइयों, वेल एडवर्ब ऑफ मैनर है। तो कैसे लिखोगे कि जब Verb के बाद हाउ का क्वेश्चन पूछा जाए, जब Verb के बाद, जब Verb के बाद हाउ का क्वेश्चन, हाउ का क्वेश्चन पूछा जाता है, हाउ का क्वेश्चन पूछा जाता है, जब Verb के बाद हाउ का क्वेश्चन पूछा जाता है, Verb के बाद हाउ का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो adverb of manner, adverb of manner का यूज होगा, एडवर्ब ऑफ मैनर का यूज होता है। फ्रेंड्स ध्यान रखिए, आपको एडवर्ब और object को लेकर कंफ्यूजन होगा। पूछो क्यों? क्योंकि एडवर्ब भी Verb के बाद आ रहे हैं और object भी Verb के बाद आता है। लेकिन ध्यान रखना, object कौन बनता है? NOUN। NOUN क्या जवाब देता है? व्हाट या हुम का। लेकिन adverb where, adverb of place किसका जवाब देगा? Verb के लिए वेयर का जवाब देगा। Adverb of, adverb of time किसका जवाब देगा? व्हेन का। Verb के लिए व्हेन का जवाब देगा। और एडवर्ब ऑफ मैनर Verb के लिए हाउ का जवाब, Verb के लिए हाउ का जवाब, ध्यान रखना Verb के लिए ये मैनर है, वेल एडवर्ब ऑफ मैनर है, ये object नहीं है भाइयों बहनों, ये object नहीं है, ये एडवर्ब है। आइए अभी सभा के अंदर आज मैंने टाइम लिया, क्या करने के लिए टाइम लिया? पिछले 45 मिनट से मैं आपको कॉन्सेप्ट भर रहा हूं। अभी टाइम पेशेंस रखो, आपके ब्लड में इंग्लिश जाएगी। ये जैसे इतिहास में ये पहली बार इस तरह से इंग्लिश पढ़ रहे हो, देखना थोड़ा वेट कर लो। अब देखो आप, चलो पहले ये देखो, फील करो, आई इंप्रेस हुम हिम। तो ये क्या कर रहा है? फील करो ये क्या कर रहा है, एक्शन कर रहा है। किसके ऊपर? हिम के ऊपर। तो ये क्या है? Transitive Verb और ये object. I arrive where, I arrive there, या arrive, I arrive at the station, I arrive at the station. कोई ध्यान नहीं दे रहा है, ये अराइव Intransitive Verb है। अब ये स्टेशन क्या है? NOUN है। तुम्हारा what station, ये क्या है पापा? ये स्टेशन है, NOUN है। और ये NOUN क्या काम कर सकता है बोलो? या तो सब्जेक्ट या तो object. लेकिन यहां पर ये क्या है? Object. Object को सपोर्ट कौन दे रहा है यहां पर? प्रेपोजिशन। ये एट प्रेपोजिशन है। अब सुनो क्या हो रहा है, ये अराइव वेयर का क्वेश्चन पूछ रहा था, लेकिन यहां पर सिंगल वर्ड का एडवर्ब था नहीं, स्टेशन पर सिंगल वर्ड नहीं है, दो वर्ड है। तो यहां पर वेयर का जवाब स्टेशन नहीं दे सकता, एट और स्टेशन मिल करके, ये प्रेपोजिशन और object मिल करके वेयर का जवाब दे रहे हैं। जैसे I arrive where at the station, I arrive where at the station. तो प्रेपोजिशन और object मिलकर यहां पर वेयर का रिप्लाई दे रहे हैं, ये दोनों मिलकर एडवर्ब बन गए। जब दो या दो से अधिक वर्ड्स मिलकर, जब दो या दो से अधिक वर्ड मिलकर वेयर का जवाब दे दें तो समझ लेना कि वो फ्रेज बन गए, वो एडवर्ब फ्रेज ऑफ टाइम है। ये फ्रेज क्या होते हैं? दो या दो से अधिक वर्ड्स जब सिंगल वर्ड की तरह काम करें। यहां पर फ्रेज क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि वेयर का जवाब एडवर्ब ऑफ प्लेस देने आएगा, लेकिन सिंगल वर्ड से नहीं काम चल रहा है, क्योंकि स्टेशन पर, एट का मतलब पर, स्टेशन पर बोलना है, तो यहां सिंगल वर्ड से काम नहीं चल रहा। अब इसको फ्रेज बोल लो कि ये एट और object, प्रेपोजिशन और object मिलकर वेयर का जवाब दे रहे हैं, इसलिए ये कॉम्बिनेशन इनका क्या कहलाएगा? एडवर्ब फ्रेज ऑफ टाइम। ये एडवर्ब फ्रेज ऑफ टाइम है, ये मिल करके वेयर का जवाब दे रहे हैं। तो एट द स्टेशन यहां पर एडवर्ब फ्रेज ऑफ टाइम है। तो पहले लिख लो, ये ढेर सारी चीजें आज लिख रहे हैं, ये मैं याद करवा दूंगा, घबराना नहीं कि फ्रेज क्या है। ये जब, जब, जब दो अथवा दो से अधिक, दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक वर्ड्स मिलकर, जब दो या दो से अधिक वर्ड्स मिलकर एक किसी सिंगल, किसी सिंगल, किसी सिंगल Adjective, एडवर्ब इत्यादि का काम करते हैं, ये आप ही की लैंग्वेज में लिख लो अभी, करते हैं, तो उस पूरे ग्रुप को फ्रेज कहते हैं, उस पूरे ग्रुप को फ्रेज कहते हैं, फ्रेज। जैसे आई अराइव, देखो कोई मेरी बात नहीं सुन रहा है, आई अराइव देयर, तो ये वेयर का क्वेश्चन है, ये एडवर्ब अब क्या है? प्लेस है, ये फ्रेज नहीं है। ये अब ये सिंगल वर्ड है, सिंगल वर्ड। अब देखो I arrive, I arrive at the station, कोई ध्यान नहीं दे रहा है फ्रेंड्स। अरे फ्रेंड्स एक बार तो देख लो, ये भी यहां पर वेयर का रिप्लाई दे रहे हैं, लेकिन इस बार वेयर का रिप्लाई इस दो वर्ड मिलकर दे रहे हैं, एट और स्टेशन मिलकर दे रहे हैं, इसलिए ये दोनों, ये दोनों कॉम्बिनेशन क्या कहलाएगा? एडवर्ब फ्रेज। अब ये फ्रेज कहलाएगा, एडवर्ब फ्रेज ऑफ प्लेस, बस यही है। एडवर्ब फ्रेज ऑफ प्लेस भी हो सकता है, एडवर्ब फ्रेज ऑफ Adjective भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है फ्रेंड्स, जैसा केस आएगा। अभी तो ये छोटी छोटी चीजें एक बार मेरे कहने से कंसंट्रेट कर दो, घबराना नहीं मेरे भाई, घबराना नहीं। आओ अब चलो, अब बताओ कि अराइव क्या हुआ? Intransitive Verb हुआ, और ये वेयर क्या है यहां पर? एडवर्ब की डिमांड कर रहा है, ये एडवर्ब है, ठीक है। अब बताओ I select what, I select what, I select a product, I select a product. तो प्रोडक्ट व्हाट का जवाब है। अब देखिए फ्रेंड्स, अरे मेरे साथ तो ध्यान दो, व्हाट का जवाब कौन दिया? NOUN. ये NOUN क्या बनेगा, एडवर्ब या object? बोलो, object बनेगा। अब इस object को सपोर्ट चाहिए, object को पीछे से सपोर्ट कौन देता है? या तो प्रेपोजिशन या तो Transitive Verb. याद करो, object को सपोर्ट कौन देता है? या तो प्रेपोजिशन या तो Transitive Verb. यहां पर ये Transitive Verb क्वेश्चन पूछ रहा है, तो ये Transitive Verb है, ये एक्शन प्रोडक्ट के ऊपर करेगा और प्रोडक्ट सेलेक्ट हो जाएगा, इसलिए फ्रेंड्स ये टीवी है। और यहां देखो आई सेलेक्ट हुम, अब पर्सन object लाओ, person object, I select him, I select Ram, I select you. अरे ये सब एडवर्ब हैं या object हैं? बोलो object हैं, क्योंकि ये NOUN है, NOUN है। प्रोनाउन भी क्या होते हैं? NOUN ही। यहां भी सेलेक्ट क्या है? Transitive Verb है। अरे मेरे भाई अब तो समझ में आ गया, अब तो बोल दो, एक बार तो कह दो। अब आ जाओ तेज आवाज में, फटाफट चलो। अब अगले दस मिनट तक अब देखते हैं। चलो, आई पॉपुलर से बना है Verb, करने का सेंस पॉपुलर बनाना। I popularise, I popularise what? अब बताओ मैं पॉपुलराइज करता हूं, क्या करते हो? तो कोई object चाहिए। ये क्या है? टीवी। आई अचीव व्हाट? तो अचीव क्या है? टीवी है। उसी तरह फ्रेंड्स अब nine ten, nine ten eleven, nine ten eleven, ये तीन का रिप्लाई भेजिए आप। Nine ten eleven, succeed, progress और क्रिएट।
चलिए टीवी आईटीवी लिखना है, ये क्या है, सक्सीड क्या है, तो यहाँ पर लिखो सक्सीड, लिख के लिखो कि ये टीवी या आईटीवी ऐसे कुछ लिखो। उसी तरह प्रोग्रेस को टीवी है कि आईटीवी ऐसे लिखो, क्रिएट को लिखो टीवी है कि आईटीवी है ऐसे लिखो। फिर रेन पर भी आ जाओ 12 और फिर 13। चलिए 9 10 11 12 13, ये एक ही लाइन में लिखो सक्सीड, फिर ऐसे करके एक ही लाइन में लिखो जिससे आपका पढ़ लूं, अलग अलग नहीं, एक ही लाइन में अपने एक ही चैट बॉक्स में ऐसे सारे लिख जाओ कि सक्सीड ये है, प्रोग्रेस ये है, क्रिएट ये है, रेन ये है, अफेक्ट ये है। चलिए चलिए सभासदों, आज इस सभा भवन के अंदर इस चैलेंज को एक्सेप्ट करो, पहली बार इतिहास में ये सब हो रहा है। वेरी गुड, हमारे स्टूडेंट्स जो है, हम्म, एक मिनट एक मिनट सभासदों, एक मिनट रुक जाओ सभासदों, एक मिनट रुक जाओ। जहां जहां तक आवाज जा रही है, तो पहला है, इसको करो, यहां पहला है सक्सीड, तो यहां पर सक्सीड को एक लड़के ने टीबी बोला है, सक्सीड को टीबी बोल रहा है। अरे मेरे भाई पूरा लिख देता सक्सीड ये आई टीबी। हाँ, ये सक्सीड को अनिल कुमार ने बोला है कि आई टीबी है। 9 अब मैं कैसे देखूंगा यहाँ 9 10 मुझे दिख रहा है क्या? ये भी तो सोचता 10 लिख दिया आई मैंने बोला था वर्ड्स लिख, कुछ यार ध्यान ही नहीं देते। चलो हाँ, प्रोग्रेस, रुक जाओ रुक जाओ, सक्सीड आईटीबी, प्रोग्रेस आईटीबी एकदम correct, succeed ITB, progress ITB, create TB, very good, ऐसे लिखना था। सक्सीड आईटीबी महेंद्र कुमार लिख रहे हैं, सक्सीड आईटीबी, प्रोग्रेस आईटीबी। फिर निशांत लिख रहे हैं, निशांत जी लिख रहे हैं सक्सीड आईटीबी, प्रोग्रेस आईटीबी, और ऐसे ही और करो भाई। हम्म, अजय कुमार, चलिए हो गया, चलिए हो गया, काफी सही रिप्लाई आ रहा है आपका। मेरे को ये देखना था कि आप समझ रहे हो कि नहीं। ये जो स्क्रीन वाले को अभी बड़ा रहता है ना तो मैं देख लेता हूँ। यहाँ लिखोगे तभी ना, आई सक्सीड, मैं सफल होता हूँ। अरे सक्सीड का मतलब सफल होना है, तो मैं सफल होता हूं, मैं सफल होता हूं। व्हाट या इन व्हाट, क्या या किसमें मैं सफल होता हूं, किसमें। तो I succeed in my life या I succeed in my career. Career का मतलब होता है आपकी जॉब। ये इन आ रहा है, इन आ रहा है, इसका मतलब सक्सीड कैसा Verb है, Intransitive Verb. और करियर क्या है, object है। और ये देखो माई क्या है, ये पजेसिव डिटर्मिनर है, ये पजेसिव डिटर्मिनर है।
स्टिकर है, ये इस NOUN के ऊपर चिपका हुआ है और बीच में ये प्रेपोजिशन है। मैं सभी सभासदों से पूछ रहा हूं, एक बार कंसंट्रेट कर दो। object को क्या चाहिए? सपोर्ट। यहां इस object को सपोर्ट कौन कर रहा है? बोलो, प्रेपोजिशन कर रहा है। ये बीच में क्या है? पॉजेसिव डिटर्मिनर है। ये डिटर्मिनर और Adjective लगभग एक ही होते हैं, तो प्रेपोजिशन और object के बीच में डिटर्मिनर अथवा Adjective आ सकता है कि नहीं आ सकता है? ये भी ध्यान में रखना कि प्रेपोजिशन और object के बीच में या टीबी और object के बीच में डिटर्मिनर अथवा Adjective का यूज हो सकता है, लेकिन प्रेपोजिशन, अब ये पहले लिख लो, इस चीज को लिख लो, बताता हूं। लिखो यहां पर, नोट लिखो या रूल लिखो, जो भी है। टीबी एंड object, और और का मतलब या, प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन एंड object के बीच में, के बीच में Adjective, Adjective अथवा डिटर्मिनर का यूज हो सकता है। Adjective अथवा डिटर्मिनर का यूज हो सकता है। फ्रेंड्स अब वापस आ जाओ, ये देखो आई सक्सीड Intransitive Verb है, I succeed in the exam भी बोल सकता हूं, मैं इस सभा भवन को कहना चाहता हूं, या I succeed in my life बोला मैंने, लाइफ अगर बोल रहा हूं, लाइफ क्या है? Object है, इसको सपोर्ट कौन कर रहा है? इन। ये बीच में क्या है? डिटर्मिनर। ये डिटर्मिनर पजेसिव डिटर्मिनर है, अधिकार बता रहा है कि लाइफ किसका है, हुज का जवाब देता है पजेसिव डिटर्मिनर। तो प्रेपोजिशन और object के बीच में या तो डिटर्मिनर या तो Adjective का यूज हो सकता है। उसी तरह देखो फ्रेंड्स, ये देखो यहां पर देखिए सभी भाई बहन, I progress, I progress, I progress, मैं प्रोग्रेस करता हूं। क्वेश्चन पूछे, मैं प्रोग्रेस करता हूं, व्हाट या इन व्हाट पूछिए, इन व्हाट आ रहा है। अब आप समझ लेना खबरदार, ये Intransitive Verb है। आई प्रोग्रेस इन माई क्या है, लाइफ।
I progress in my life, in my career. ये object है, ये पजेसिव डिटर्मिनर है, ये इसकी विशेषता बता रहा है, और ये इन क्या है, प्रेपोजिशन है। इस प्रेपोजिशन का object माई नहीं है, ध्यान दीजिए प्लीज। इस प्रेपोजिशन का रिलेशन लाइफ से है और माई का रिलेशन इन से नहीं है। माई का रिलेशन किससे है? लाइफ से है। ये माई क्या काम कर रहा है, पूछ रहा है हुज लाइफ, किसकी लाइफ, मेरी लाइफ। तो माई का रिलेशन लाइफ से है, लेकिन लाइफ object है, NOUN है, object है। और object को क्या चाहिए बोल दो, सपोर्ट चाहिए। इसको सपोर्ट कौन दे रहा है? प्रेपोजिशन दे रहा है। अब मेरे साथ चलो। अब इसमें क्या होता है, जब हिंदी करते हैं ना, पहले इसको बोलो वन, फिर इसको बोलो टू, फिर इसको बोलो थ्री। अपनी लाइफ में मैं प्रोग्रेस करता हूं, ये आईटीबी। अब देखो, I create, I create, I create what. अब देखो क्रिएट what मांगने लगा, प्रेपोजिशन गायब हुआ कि नहीं हुआ? हंस लो, प्रेपोजिशन गायब हुआ कि नहीं हुआ? और व्हाट क्या बनेगा? object. तो आई क्रिएट what, अ कोई भी चीज, a poem. I create what, a poem, poem की रचना करता हूं, ये object है। और ये बीच में जो आर्टिकल है ना, ये आर्टिकल भी क्या है, संख्या बता रहा है, डिटर्मिनर है। ये बीच में Transitive Verb है, ये एक्शन कर रहा है। देखो तो यार, Transitive Verb और object के बीच में व्हाट का question, I create what poem, action हो रहा है पोएम के ऊपर, बीच में ये आर्टिकल आ सकता है, ये भी डिटर्मिनर है। ये डिटरमिन कर रहा है, निर्धारित कर रहा है, बता रहा है कि कितनी पोएम मैंने क्रिएट किया। I create what a poem. अब देखो सभी भाई बहन, बस ट्वेल्व रेन्स और अफेक्ट्स, इसका रिप्लाई हालांकि भेजा था लेकिन सक्सीड और प्रोग्रेस में ही। अब ये दो दो क्वेश्चन पूछूंगा तो ज्यादा ठीक रहेगा। चलिए रेन्स के बारे में बताइए, ये रेन्स के बारे में और अफेक्ट्स के बारे में रिप्लाई भेजिए। टीवी है आई टीवी। चलिए रेन्स और अफेक्ट्स, टीवी है कि आई टीवी है, जल्दी सेंड कीजिए, सेंड कीजिए। देखिए हमारे स्टूडेंट भाई, क्रिएट तो टीवी हो गया, बोलो बोलो आगे बोलो। हम्म, ये राकेश ने, भाइयों बहनों, राकेश नाम के एक स्टूडेंट ने, राकेश ने कह रहा है, राकेश का ये कहना है कि रेन्स आई टीवी है और अफेक्ट टीवी है, और ये जो है ऐसे कह रहा है, और रेन्स आई टीवी, राहुल ने भी रेन्स को क्या बताया है, आई टीवी बताया है। फ्रेंड्स आईटीबी बताया है। चलिए और कोई सेंड कीजिए, और कोई सेंड कीजिए। हाँ वेरी गुड, ये मनीष रेंस को आईटीबी बोल रहा है, सालू भी आईटीबी और रेंस को आईटीबी और अफेक्ट को टीबी बोल रहा है सोनू, और निखिल रेंस को ITB affect, very good, rains ITB और अफेक्ट क्या है टीबी, भूपेंद्र सिंह, ज्योत्सना सनी रेंस, सबका सही है। आइए एक बार फिर से वापस चलते हैं सभासदों, यही सब सीखना है आपको, यही तो सीखना है। देखो इट का मतलब यहां कुछ नहीं है, बारिश होती है, it rains, बारिश होती है, तो रेन्स आगे क्वेश्चन पूछ रहा है वेयर, बारिश होती है कहां, तो बोलेंगे इन दिल्ली। तो इन और दिल्ली मिल करके व्हेन का जवाब दे रहे हैं, तो ये क्या हो जाएंगे एडवर्ब ऑफ प्लेस। और बारिश होती है कब, इन जुलाई, तो इन जुलाई क्या है एडवर्ब ऑफ टाइम है। यहां पर वेयर और व्हेन का क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अरे मेरे सभासदों एक बार बता दो, किसी Verb के बाद वेयर और व्हेन का क्वेश्चन पूछने पर एडवर्ब आता है या object आता है? एडवर्ब आता है। लेकिन यहां पर एडवर्ब जो बताना है, टाइम बताना है, तो अकेला जुलाई से नहीं हो सकता, जुलाई NOUN है, इसने इन का सहारा लिया, इन प्रेपोजिशन है, जुलाई NOUN है, और ये दोनों मिल करके वेयर का जवाब दे रहे हैं, इसलिए कॉम्बिनेशन को, इस कॉम्बिनेशन को एडवर्ब ऑफ टाइम बोलेंगे। लेकिन आपस में ये क्या है, प्रेपोजिशन और NOUN है। It rains in July, जुलाई में बारिश होती है, तो it rains in July. अब देखो it rains in July, ये Verb है और Intransitive Verb है, ये प्रेपोजिशन, ये object, जुलाई NOUN है, जुलाई NOUN है, तुम्हारा जुलाई, हमारी जुलाई, जुलाई इंडिया की जुलाई, इस बार की जुलाई, जुलाई NOUN है, टाइम है, NOUN है, लेकिन ये प्रेपोजिशन और object मिलकर वेयर व्हेन का जवाब दे रहे हैं, तो ये दोनों मिल जाएंगे। देखो मिल जाएंगे आपस में, प्रेपोजिशन और NOUN है, लेकिन मिलकर ये क्या बन जाएंगे, adverb of time, adverb phrase of time. कोई मेरी बात पर ध्यान नहीं दे रहा, एडवर्ब फ्रेज ऑफ टाइम। अरे एक बार तो सोचो, ये Verb पूछ रही है व्हेन, कब बारिश होगी, तो Verb का व्हेन का जो रिप्लाई है अकेला जुलाई नहीं बोलेगा, बारिश कब होगी या लॉकडाउन कब खुलेगा, तो आप बोलोगे इन अगस्त। तो इन अगस्त, अगस्त सिर्फ नहीं बोलोगे, इन अगस्त बोलोगे। इन प्रेपोजिशन और जुलाई object दोनों मिल जाएंगे तो यह एडवर्ब फ्रेज ऑफ टाइम बन जाएंगे। ये है। और उसी तरह it rains where, कहां बारिश होती है, तो बोल रहा है इन जयपुर, इन राजस्थान अगर बोल रहा है तो ये जयपुर NOUN है, प्लेस है, और ये प्रेपोजिशन है, ये दोनों मिल जाएंगे तब वेयर का जवाब देंगे। तो ये एडवर्ब फ्रेज बोलो, फ्रेज बोलो, एडवर्ब फ्रेज ऑफ क्या हो जाएंगे, प्लेस हो जाएंगे। यही सब सीखने के लिए आए थे। और ये क्या है, Intransitive Verb है। और एक नई स्थिति बन रही है, नई स्थिति बन रही है।
आज अभी कॉन्सेप्ट कराए, अभी इसकी प्रैक्टिस जब हो जाएगी, अभी देखो ये है, अब ये जब प्रैक्टिस हो जाएगी अपने आप मजा आने लगेगा। तो कल तो आज ढेर सारा लिखवाया है मैंने, क्योंकि एक बार एक बार लिख लेने से अब घर पे पढ़ोगे, कल उसको मैं प्रैक्टिकली कराऊंगा, उसके बाद इसको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बना दूंगा। जैसे ब्लड है, हाथ है, आपको याद नहीं रखना पड़ता है मेरा हाथ कहाँ है, मेरा पैर, आपको अपने आप वो काम करते हैं। वैसे ही आज तो याद कर लेना, कल याद नहीं करना पड़ेगा। बोलो आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? आपको ये टॉपिक आ जाएगा कि नहीं? अलग तरीके से सीखने के लिए आए थे इंग्लिश। शुरू में जोर आ रहा है दिमाग पे, लेकिन ब्लड का हिस्सा बन जाएगा। वक्त मेरा साथ नहीं दे रहा है, कल अब साथ देगा। तब तक के लिए नमस्कार, स्टे होम स्टे सेफ, कल फिर मिलते हैं।